माइक्रो ऑब्जेक्ट्स को मतलब छोटे ऑब्जेक्ट्स को बड़ा करके दिखाने वाला जो डिवाइस होता है उसको क्या बोलते हैं? Microscope. Simple Microscope का मतलब है अगर आप एक कॉन्वेक्स लेंस यूज करोगे, अगर आप एक सिंपल कॉन्वेक्स लेंस यूज करोगे और उसके सामने ऑब्जेक्ट को फोकस और उसके ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं पे रखोगे तो उससे हमको एक मैग्नीफाइड इमेज मिलेगी। अब क्योंकि ऑब्जेक्ट की इमेज आपको बड़ी दिखाई दे रही है, बड़ी होके जूम होके आपको दिखाई दे रही है, इसलिए हम उस सिंपल कॉन्वेक्स लेंस को हम क्या बोलेंगे, simple Microscope बोलेंगे, क्योंकि वो भी कुछ मैग्निफिकेशन कर रहा है। लेकिन उसकी एक लिमिटेशन है। आप एक सिंपल जो सिंगल जो लेंस होगा ना, एक सिंपल एक कॉन्वेक्स लेंस है, उससे इमेज को बहुत बड़ा करके नहीं देख सकते। मैक्सिमम आप टेन टाइम्स बड़ा कर सकते हो, उसके बाद में इमेज आपको इतनी ब्लर्ड दिखती है कि आप उसको देख ही नहीं पाते हो। तो क्या करें, अगर और ज़्यादा उसको इमेज को बढ़ाना है तो, तो एक से ज़्यादा लेंस यूज़ कर लेंगे। जब हम दो लेंस को यूज़ करके इमेज बनाते हैं और वो मैग्नीफाइड इमेज होती है, बहुत बड़ी इमेज होती है, तो उस, अ, सिस्टम को हम बोलते हैं compound microscope. कंपाउंड मतलब एक से ज़्यादा लेंस हम यूज़ करेंगे। जितने ज़्यादा लेंस यूज़ करोगे उतना ही बेनिफिट होता जाएगा, उतनी बड़ी इमेज बनती जाएगी। लेकिन साथ में एक लॉस भी होता है। जब लाइट रेज किसी भी लेंस के ऊपर इंसिडेंट होती है तो वो कुछ लाइट को एब्जॉर्ब कर लेता है, तो हंड्रेड परसेंट लाइट वो फोकस नहीं कर पाता, हंड्रेड परसेंट लाइट उससे पास नहीं होती। एक लेंस यूज़ किया, उसने ट्वेंटी परसेंट लाइट को खा लिया बीच में, तो एट्टी परसेंट लाइट बाहर निकली। अगला एक और लेंस है, उससे उसके ऊपर जितनी लाइट इंसिडेंट होगी उसका ट्वेंटी परसेंट वो भी खा पी जाएगा और बाकी लाइट बाहर निकलेगी। तो कंटिन्यूसली जो लाइट बाहर निकल रही है आगे से आगे लेंसेज से, वो थोड़ी थोड़ी कम होती जाएगी, क्योंकि लेंस उसको एब्जॉर्ब कर रहा है बीच में। अगर लाइट की इंटेंसिटी कम होगी तो उससे जो इमेज बनेगी वो डल बनेगी, ब्राइट नहीं बनेगी, क्लियर नहीं बनेगी एक तरह से। आ, मतलब एक तो होता है ना ब्राइट इमेज बनती है और एक डल सी इमेज बनेगी, थोड़ी सी हल्की सी, है ना, उसकी इंटेंसिटी ज़्यादा नहीं होगी। तो जैसे मोबाइल का स्क्रीन होता है ना, अपन इंटेंसिटी बढ़ाते हैं तो एकदम क्लियर दिखता है सारा इस, पूरा स्क्रीन, और एकदम उसको इंटेंसिटी को कम करते हो तो आपको एकदम डल सा आपको स्क्रीन दिखाई देगा, उसी टाइप की इमेज बनती है। अगर ज़्यादा लेंस यूज़ करते हो तो वो डल होती जाएगी इमेज। तो हम हमारे लिमिटेशन ये आ गए ना कि दो से ज़्यादा लेंस यूज़ करोगे तो इमेज तो बड़ी दिखेगी लेकिन थोड़ी सी डल दिखेगी। तो दो ही लेंस यूज़ करके नॉर्मली हम माइक्रोस्कोप बनाते हैं, क्योंकि ज़्यादा लेंस करने पे हमको लाइट की इंटेंसिटी का लॉस होता है। तो मैं सबसे पहले आपको ये बताता हूँ कि किस तरीके से एक सिंपल जो कॉन्वेक्स लेंस है वो एक माइक्रोस्कोप की तरह काम करता है। ये मान लो कि एक कॉन्वेक्स लेंस है, ये इसका ऑप्टिकल सेंटर हो गया सी, और ये इसका फोकस है। फोकस और ये जो ऑप्टिकल सेंटर है इनके बीच में हमने कहीं पे ऑब्जेक्ट को रखा है। ये ऑब्जेक्ट है ए बी, और इसकी इमेज हमको बनानी है कि इसकी इमेज हमको कहाँ पे मिलेगी। एक चीज़ याद रखो, अगर आपने ऑब्जेक्ट को फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में रखा है तो इससे हमेशा एक मैग्नीफाइड और वर्चुअल इमेज मिलेगी जो कि इरेक्ट बनेगी, सीधी बनेगी, लेकिन मतलब कि वो मैग्नीफाइड भी होगी लेकिन वो वर्चुअल इमेज होगी। वर्चुअल इमेज मतलब उसको स्क्रीन पे नहीं ले सकते आप, देख सकते हो, इधर से आप देखोगे तो वो दिखेगी इमेज। जैसे बुक को रीड करते हो लेंस से तो आपको बड़े-बड़े लेटर्स दिखेंगे, लेकिन आप अगर जितना डिस्टेंस पे आपको वो लेटर्स दिख रहे हैं पीछे उतना डिस्टेंस पे कोई स्क्रीन रखोगे तो उस पर कुछ नहीं आएगा, बस उसको देख सकते हो लेंस में, लेकिन उसको, उसको स्क्रीन पे नहीं ला सकते आप। तो एक काम करते हैं, अब ये जो ऑब्जेक्ट है इसकी इमेज बनाते हैं कि कहाँ पे इमेज बनेगी। एक लाइट रे हमने प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इसके ऊपर इंसिडेंट की। अच्छा, दोनों साइड में बराबर डिस्टेंस पे फोकस होता है, है ना, तो दोनों साइड में हम बराबर डिस्टेंस पे क्या करेंगे, फोकस को मार्क करेंगे। ये वाली जो लाइट रे है ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट हो रही है, किधर से पास होगी, फोकस से। रूल याद है क्या सबको? अगर कोई भी लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल लेंस के ऊपर इंसिडेंट होती है तो रिफ्रैक्शन के बाद में वो फोकस से पास होती है। अगर कॉन्वेक्स लेंस है तो फोकस से पास होगी, अगर कॉन्केव लेंस होता तो फोकस से, पीछे वाले फोकस से पास होती हुई अपीयर होती, क्योंकि वो उसको डाइवर्स कर देता और पीछे बढ़ाने पे वो इस लेंस के पीछे, मतलब कॉन्केव लेंस के पीछे जो फोकस होता वहां पे कन्वर्ज होती हुई अपीयर होती। एक और लाइट रे लेंगे, दूसरी लाइट रे को ऑप्टिकल सेंटर के ऊपर इंसिडेंट करेंगे। ये किधर से पास होगी, ये स्ट्रेट पास होगी, विदाउट डेविएशन स्ट्रेट पास होगी, क्योंकि रूल है कि ऑप्टिकल सेंटर पे जो भी लाइट रे इंसिडेंट होती है विदाउट डेविएशन स्ट्रेट पास होती है, तो ये सीधी चली जाएगी यहाँ पे। अब इधर से ऑब्जर्वर देख रहा है, मान लो आप इधर से देख रहे हो इन दोनों लाइट रेज को, तो ये कहाँ से आती हुई अपीयर होंगी, तो आगे तो कहीं मिलनी नहीं है, ये बैक ट्रेस करेगा ब्रेन इनको, इन दोनों लाइट रेज को ब्रेन क्या करेगा, बैक ट्रेस, और पीछे बढ़ाने पे ये किसी एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगी और वहां पे हमको ऑब्जेक्ट की इमेज दिखाई देगी। देखो यहाँ पे ये इंटरसेक्ट करती हुई अपीयर हो रही है, तो ऑब्जेक्ट की इमेज इस पॉइंट पे बनेगी। कौन से ऑब्जेक्ट की, ए पॉइंट की, ए डैश। और बी डैश कहाँ होगा, तो यहाँ से एक परपेंडिकुलर लाइन प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर ड्रॉ कर दो, ये वाला पॉइंट कौन सा होगा, बी डैश। आए क्या समझ में? ठीक है, तो इमेज का नाम क्या रखा हमने, A dash B dash, object कौन है, ए बी। अब आपको ये देखना है कि इमेज हमको क्लियर दिखनी चाहिए। लेंस पे भी जब आप किसी ऑब्जेक्ट को देखते हो तो ऐसा ऐसा करके सेट करते हो कि हाँ साफ कहाँ दिख रहा है, तो वो साफ दिखने वाली जो डिस्टेंस होती है वो कितनी होती है, कहाँ पे दिखता है साफ? इसका मतलब इस लेंस से कितना डिस्टेंस पे इमेज बने ताकि वो सबसे क्लियर आपको दिखे, 25 सेंटीमीटर। कंडीशन समझ में आई क्या? लेंस से जब आप देखोगे तो सबसे क्लियर कहाँ दिखेगा, अगर 25 सेंटीमीटर पे ऑब्जेक्ट रख दो या उसकी इमेज बना दो सबसे क्लियर दिखेगा। तो हमको इस इमेज को इस लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे बनाना है। ऑब्जेक्ट को हमने किसी you distance पे रखा हुआ है और इसकी इमेज कहाँ बनानी है, यानी वी कितना होगा, 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस के बराबर होगा।
यू भी नेगेटिव होगा इसमें, और ये जो वी है यानी डिस्टेंस ऑफ द इमेज है ये भी नेगेटिव होगा। रीज़न, क्योंकि लाइट रेज इधर जा रही है लेंस के ऊपर, और इन दोनों डिस्टेंस को मेजर करने के लिए उल्टा चल रहे हो आप, तो दोनों डिस्टेंस यानी कि ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस दोनों ही नेगेटिव सिंबल के साथ में पुट की जाएंगी, साइन कन्वेंशन है ये, ठीक है। अब सबसे पहले मैं इसमें कैलकुलेट करूंगा कि मैग्निफिकेशन कितना हुआ। अब ध्यान से समझना ये स्टेप, ये जो मैग्निफिकेशन अभी हम लोग कैलकुलेट करेंगे इसको हम बोलते हैं एंगुलर मैग्निफिकेशन। कौन सा? ये नई चीज है, मैग्निफिकेशन। कौन सा मैग्निफिकेशन? एंगुलर मैग्निफिकेशन। इसका सिंबल एम रहेगा और इसका फॉर्मूला होता है बीटा अपॉन अल्फा। ये बीटा क्या चीज़ है? तो इमेज के टॉप पॉइंट को लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से मिला दो, और ऑप्टिकल सेंटर का मतलब प्रिंसिपल एक्सिस के साथ ऑप्टिकल सेंटर पे जो एंगल बन रहा होगा उस लाइन का, उसी को हम एंगल बीटा बोलेंगे। ये है इमेज का टॉप पॉइंट, इसको लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से मिलाओ, ऐसे मिलाया तो ये जो एंगल बनेगा ये कौन सा एंगल है? बीटा। समझ में आया क्या? और फिर ऑब्जेक्ट के टॉप पॉइंट को लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से मिला दो, ये वाला जो टॉप पॉइंट है ये ऑब्जेक्ट है अपना, इसके टॉप पॉइंट को लेंस के ऑप्टिकल सेंटर पे मिलाओ। अब प्रिंसिपल एक्सिस के साथ में जो एंगल बना उसको हम क्या बोलेंगे? अल्फा। अब यहाँ पे प्रॉब्लम आपको समझ में आ रही होगी कि यहाँ पे अल्फा और बीटा दोनों क्या है? बराबर। ये एक प्रॉब्लम है, क्योंकि अगर मैं अल्फा और बीटा को इक्वल पुट करूंगा इसके अंदर तो उस कंडीशन में क्या होगा, ये मैग्निफिकेशन वन आएगा, और वन मैग्निफिकेशन का मतलब ये होता है कि इमेज बड़ी बनी नहीं, इमेज और ऑब्जेक्ट का साइज बराबर है, जबकि ऐसा प्रैक्टिकली ऐसा है नहीं। तो इसमें हम छोटा सा एक करेक्शन करते हैं। हम करेक्शन ये करेंगे कि हमेशा जब भी हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे तो ऑब्जेक्ट को हम लेंस से डी डिस्टेंस पे ही कंसिडर करेंगे। जहाँ पे इमेज बनाई है ना अपन ने, उसी डिस्टेंस पे हमको ऑब्जेक्ट को भी एज्यूम कर लेना है। इमेजिन करेंगे कि ऑब्जेक्ट वहीं पे रखा हुआ है। जैसे ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा है तो इसको यहाँ के बजाय कहाँ पे शिफ्ट करेंगे, इसको यहाँ पे, यहाँ पे इस लाइन के ऊपर शिफ्टेड मान लेंगे। ये वाला पॉइंट है, सपोज करो कोई एन पॉइंट मान लो, तो ये जो एन पॉइंट है यहाँ पे हमने एक वर्चुअल ऑब्जेक्ट एज्यूम कर लिया, मान लिया कि ये है ऑब्जेक्ट। लेंस से डी डिस्टेंस पे जहाँ पे इमेज बनाई है उसी डिस्टेंस पे हमको ऑब्जेक्ट को शिफ्ट करना है, फिर इसके टॉप पॉइंट को लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से मिलाना है। अब जो एंगल बनेगा इसको हम बोलेंगे अल्फा। ये है अल्फा एंगल। समझ में आया क्या? और इस बार आप क्या देख रहे हो, अल्फा छोटा है बीटा बड़ा है, तो ये रेशियो क्या आएगा, वन से ज़्यादा, बीटा ज़्यादा है। डायग्राम में देखो बीटा ये वाला एंगल है, अल्फा ये वाला एंगल है, बीटा ज़्यादा है अल्फा छोटा है, तो ये रेशियो क्या आएगा, एक से ज़्यादा। एक से ज़्यादा मैग्निफिकेशन का मतलब है इमेज इज मैग्नीफाइड, बड़ी इमेज बन रही है। प्रैक्टिकली भी ऐसा ही हो रहा है, बड़ी इमेज बन रही है ना। ऑब्जेक्ट ये था और इसकी इतनी बड़ी इमेज दिखाई दी, इसका मतलब इमेज मैग्नीफाई हो रही है। तो इस फॉर्मूले के अंदर वैल्यू पुट करके सॉल्व करेंगे कि मैग्निफिकेशन कितना हुआ। तो देखो ये जो बीटा और अल्फा एंगल है ये बहुत छोटे एंगल होते हैं, क्योंकि आई के अंदर अगर लाइट रेज को एंटर करना है तो प्यूपिल के थ्रू आई लाइट रेज को एंटर करना होगा, और बहुत छोटे एंगल पे लाइट रेज जब आई के अंदर एंटर करेंगी तो ये जो एंगल बनेंगे ना अल्फा और बीटा, ये क्या होंगे, बहुत छोटे छोटे एंगल होंगे। और स्मॉल एंगल्स के लिए हम क्या कर सकते हैं, ये जो बीटा है इसको हम टेन बीटा लिख सकते हैं। स्मॉल एंगल्स के लिए टेन थीटा को थीटा लिखा जा सकता है या थीटा को टेन थीटा। और ये जो अल्फा है इसको हम क्या लिख सकते हैं, टेन अल्फा। ये हमने इसलिए लिखा ताकि हम डिस्टेंस के टर्म्स में इस फॉर्मूले को कन्वर्ट कर लें। जैसे यहाँ पे टेन बीटा की वैल्यू मैं पुट करूंगा तो ध्यान से देखना, ये वाला जो ट्राइंगल है छोटे वाला, ये वाला, ये वाला दिख रहा है क्या सबको ट्राइंगल? इस वाले ट्राइंगल की बात करूं जिसमें ये वाला एंगल बीटा है। कौन सा वाला एंगल है बीटा? ये वाला एंगल बीटा, ठीक है। तो इस ट्राइंगल में बताओ टेन बीटा क्या होगा, A B upon B C, perpendicular upon base. तो मैंने यहाँ पे लिखा magnification M equals to tan beta की वैल्यू पुट कर रहा हूँ A B upon B C, ठीक है, divided by tan alpha. Tan alpha के लिए मुझे इस वाले ट्राइंगल को देखना है, ये वाला जो दूसरा वाला ट्राइंगल है ना, ये वाला, इस वाले ट्राइंगल में बताओ, हाँ, N B dash upon B dash C, N B dash, N B dash upon B dash C. ये B dash, sorry A B और एन बी डैश ये आपस में कैंसिल होंगे, क्योंकि जितना ये साइज है उतना ही साइज ये है, मतलब ए बी और एन बी डैश क्या है बराबर, इसका मतलब ये वाली टर्म कैंसिल, और एम इक्वल्स टू क्या आएगा, B dash C upon B C. अब मैं वैल्यूज पुट कर रहा हूँ यहाँ पे, बी डैश सी का मतलब है डिस्टेंस ऑफ द इमेज, जो कि कितना डिस्टेंस पे बन रही है, 25 सेंटीमीटर। इसको हम डी लिखेंगे, लेकिन इसको प्लस डी लिखना है या माइनस डी? माइनस डी, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में इंसिडेंट रेज के अपोजिट चल के हम इस डिस्टेंस को मेजर करेंगे, ठीक है। एक बार तो मैं इसको वी लिख देता हूँ, चलो एक बार तो मैं इसको वी लिख रहा हूँ, एम इक्वल्स टू, क्योंकि ये डिस्टेंस ऑफ द इमेज है, इसको वी लिख रहा हूँ, बाद में वैल्यूज पुट कर देंगे। तो वी को पॉजिटिव लिखना है या नेगेटिव? We की वैल्यू 25 सेंटीमीटर है, तो इसको माइनस वी लिखेंगे, डिवाइडेड बाई बी सी को क्या लिखना है, माइनस यू, ये माइनस यू लिखा, तो एम इक्वल्स टू क्या आया, वी अपॉन यू आ गया अपने पास, ठीक है। लेकिन हमने यहाँ पे एक स्पेशल केस लिया है कि फाइनल इमेज कहाँ पे बनाई है, स्पेशल केस क्या है, स्पेशल केस क्या है यहाँ पे, फाइनल इमेज कहाँ पे बनाई है, डी डिस्टेंस पे बनाई है, है ना। तो ये नॉर्मल केस नहीं, स्पेशल केस है। तो इसमें अगर मैं लेंस फॉर्मूला अप्लाई करूं इस सिचुएशन के लिए, one upon F equals to one upon V minus one upon U, और इस फॉर्मूले को यूज करके मैं डी, डी, अ, मतलब least distance of distinct vision D और, अ, मतलब इनके टर्म्स में अगर focal length of the lens के टर्म्स में अगर मैं इस लेंस का मैग्निफिकेशन कैलकुलेट करूं तो वो कैलकुलेशन करने पे मैग्निफिकेशन कितना आएगा। ये वाला जो फॉर्मूला है ये क्या है, लेंस फॉर्मूला। इस फॉर्मूले के अंदर मैं देखो one upon F equals to क्या लिख रहा हूँ, one upon V minus one upon U.
हमको पता है v अपॉन यू किसके बराबर है, m के बराबर है। तो ये वाली जो इक्वेशन है इसको मैं v से मल्टीप्लाई करके लिख रहा हूँ। ये क्या बनेगा, v अपॉन एफ, ये क्या बनेगा वन, ये क्या बनेगा v अपॉन यू। आ गया ना यहाँ पे v अपॉन यू। इसको आप किससे रिप्लेस कर सकते हो, m से। तो m की वैल्यू आ जाएगी v और f यानी इनकी टर्म्स में। अब देखो v मतलब डिस्टेंस ऑफ द, v का मतलब क्या है यहाँ पे, डिस्टेंस ऑफ द इमेज, जो कि किसके बराबर है, d के बराबर है। d माइनस या प्लस, माइनस में। अब मैं फॉर्मूले में वैल्यूज पुट कर रहा हूँ तो v की वैल्यू मुझे माइनस डी पुट करनी चाहिए, क्योंकि इंसिडेंट रेज के अपोजिट चल के हम इस डिस्टेंस को मेजर करेंगे। माइनस वी अपॉन यू किसके बराबर है, m। तो बताओ m इक्वल्स टू क्या आएगा, इसको इधर ले आओ, उसको इधर ले जाओ, one plus D by F. ये जो फॉर्मूला अपने पास आया, ठीक है, ये फॉर्मूला एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, और जब हम compound microscope पढ़ेंगे तब हम इस फॉर्मूले को डायरेक्टली यूज करेंगे, क्योंकि उसमें दो लेंस होंगे, एक लेंस इसी तरीके से काम करेगा और दूसरा लेंस एक इमेज और बनाएगा। तो उसमें हम जब टोटल मैग्निफिकेशन कैलकुलेट करेंगे compound microscope का, तो उसमें से एक फॉर्मूला कौन सा रहेगा, ये वाला, ये डायरेक्ट अपन उसमें पुट करेंगे। समझ में आया क्या?